नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप कुमार आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब तक आपने जितने भी पेंशन प्लान देखे या सुने होंगे उनमें जो पेंशन मिलती है वो रिटायरमेंट के बाद ही मिलनी स्टार्ट होती है, यानी जब आप 60 साल के हो जाते हैं तभी आप पेंशन ले सकते हैं। आप चाहकर भी 60 साल से पहले पेंशन नहीं ले पाते हैं, लेकिन अब आपको पेंशन के लिए इतना लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आज हम आपको एक ऐसी पेंशन प्लान के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें आप महज 40 की एज से ही पेंशन लेना शुरू कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं LIC की ऐसी बेहतरीन स्कीम के बारे में जिसका नाम है saral pension yojana, जिसका प्लान नंबर है 862। आज की वीडियो में हम जानें कि LIC saral pension yojana kya hai, इस policy में कौन-कौन निवेश कर सकता है, इस policy में हमें रिटर्न कितना मिलता है, इस policy में हमें क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं, LIC saral pension yojana में हमें पेंशन कब तक मिलती रहती है, ये सारी जानकारी आगे मैं आपको देने वाला हूँ। सो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी वीडियो को देखना शुरू कर दिया है और आप saral pension yojana के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो को पूरा देखें, कहीं भी स्किप ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पेंशन प्लान को LIC ने लॉन्च किया था 1 जुलाई 2021 को और यह LIC का standard individual immediate annuity plan है। saral pension plan की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इस पेंशन प्लान में इमीडिएट पेंशन की सुविधा दी जा रही है। इसका मतलब यह है कि जैसे ही आप इस policy को परचेस करते हैं तो आने वाले साल से ही पेंशन मिलनी शुरू हो जाती है। यह पेंशन प्लान उन लोगों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है जिन्होंने 60 साल से पहले रिटायरमेंट ले ली है और अब वो अपने पैसों को ऐसी जगह इन्वेस्ट करना चाहते हैं जिससे वो हर महीने कुछ ना कुछ इनकम जनरेट कर पाएँ, जिससे कि जो उनके रोज़मर्रा के खर्चे हैं उसे चला पाने में उन्हें मदद मिल सके और वो अपने रोज़मर्रा के खर्चों को अच्छे से मैनेज कर पाएँ। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो ऐसे में आपके लिए इस policy में इन्वेस्ट करना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो आइए आप जान लेते हैं कि इस policy को कौन-कौन ले सकता है। तो इस policy को लेने के लिए जो मिनिमम एज रखी गई है वो है 40 साल और जो इस policy को लेने के लिए मैक्सिमम एज रखी गई है वो है 80 साल, यानी आपकी एज 40 साल से लेकर 80 साल के बीच में होनी चाहिए, तभी आप इस policy को ले सकते हैं। और अगर आपकी एज 40 साल से कम है या 80 साल से ज़्यादा है तो आप इस policy को नहीं ले पाएंगे। अब सबसे ज़रूरी बात यह आती है कि इस पेंशन प्लान में हमें कब तक पेंशन मिलती रहती है। अब क्योंकि यह एक होल लाइफ policy है तो इसमें पेंशन पूरी जीवन भर मिलती रहती है। इसका मतलब यह है कि जब तक आप जिंदा रहते हैं, आपकी सांसें चलती रहती हैं, तब तक आपको इस policy के माध्यम से पेंशन मिलती रहती है। इस पेंशन प्लान को लेने के लिए आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक होता है सिंगल लाइफ और दूसरा होता है जॉइंट लाइफ। अगर आप इस policy को सिंगल लाइफ के ऑप्शन से परचेज करते हैं तो इस प्लान को आप सिर्फ अपने नाम से ही ले सकते हैं। इस प्लान के सर्वाइवर बेनिफिट की बात करें तो इस प्लान को लेते वक्त आप जिस भी एन्युटी पेमेंट मोड का चुनाव करते हैं उसी मोड में जीवन भर एन्युटी यानी पेंशन आपको मिलती रहेगी। और मान लीजिए किसी कारणवश पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तब क्या होगा, तो इस केस में जो भी अमाउंट पॉलिसी होल्डर ने इस पॉलिसी में इन्वेस्ट किया होता है और उसके साथ साथ जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट होता है वो पूरा का पूरा पॉलिसी होल्डर के नॉमिनी को दे दिया जाता है। अब बात करते हैं सेकंड ऑप्शन यानी कि जॉइंट लाइफ के बारे में। तो अगर आप जॉइंट लाइफ के ऑप्शन से इस पॉलिसी को परचेज करते हैं तो इसमें आपके साथ साथ आपके जीवन साथी की भी कवरेज होती है। मतलब जब तक प्राइमरी पेंशनधारी जीवित रहेंगे उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और उनकी डेथ हो जाने के बाद उनके जीवन साथी को जीवन भर पेंशन मिलती रहेगी। और जब लास्ट सर्वाइवर की भी डेथ हो जाती है तो उसके बाद जो भी अमाउंट पॉलिसी होल्डर ने इस पॉलिसी में इन्वेस्ट किया होता है और जो उसका साथ साथ जो उसका आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट होता है वो पूरा का पूरा पॉलिसी होल्डर के नॉमिनी को दे दिया जाता है। अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो इस स्कीम में आपको एक साथ एक लमसम अमाउंट जमा करना होता है। जैसे आप एक बैंक एफडी में एक साथ एक लमसम अमाउंट जमा करते हैं, ठीक उसी तरह आपको इस योजना में भी एक साथ इकट्ठा पैसा जमा करना होता है, यानी यह एक वन टाइम इन्वेस्टमेंट प्लान है। अब बात आती है कि इस पेंशन प्लान में हमें पेंशन किस हिसाब से मिलती है और इस पेंशन प्लान में हमें कितना पैसा इन्वेस्ट करना होता है। तो जब आप इस पेंशन प्लान को लेते हैं तो आपको पेंशन के लिए चार ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर आप पेंशन को हर महीने भी ले सकते हैं, तीन महीने में ले सकते हैं, छः महीने या हर साल भी अपने पेंशन को ले सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से इन चारों में से कोई भी ऑप्शन चुन सकते हैं। अब बात आती है इस पेंशन प्लान को लेने के लिए कितना पैसा इन्वेस्ट करना होता है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह आपको खुद ही डिसाइड करना होता है कि आपको कितने अमाउंट की पेंशन चाहिए और किस मोड में आप पेंशन लेना चाहते हैं। जितने अमाउंट की आप पेंशन लेना चाहते हैं उसी हिसाब से ही आपको इन्वेस्टमेंट करनी होती है। तो इसमें आपको एक मैं एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लीजिए आपकी एज 40 साल है और आप 40 साल की एज में इस पॉलिसी को परचेज करना चाहते हैं और आप सालाना पचास हज़ार रुपये की पेंशन लेना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको इस पॉलिसी में एक साथ 10 लाख रुपए जमा करने पड़ेंगे। जैसे ही आप ये पैसा जमा कर देंगे तो आपको सालाना पचास या दो सौ पचास रुपये मिलने शुरू हो जाएंगे, जो आपको आजीवन मिलते रहेंगे। अगर हम मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो अगर आप हर महीने पेंशन लेना चाहते हैं तो कम से कम हज़ार रुपये पेंशन लेनी होगी। और इसी तरह अगर आप तीन महीने का ऑप्शन चुनते हैं तो तीन हज़ार, छः महीने का ऑप्शन चुनते हैं तो छः हज़ार, और अगर आप बारह महीने का ऑप्शन चुनते हैं तो बारह हज़ार रुपये मिनिमम पेंशन आपको लेनी पड़ेगी और उसी हिसाब से ही पेमेंट करनी होगी, फिर ही आप इस पेंशन प्लान को ले पाएंगे। और अगर हम मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो इसमें मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट की कोई भी ऊपरी सीमा निर्धारित नहीं की गई है, तो आप अपने सहूलियत के हिसाब से जितना चाहे उतना पैसा इस पॉलिसी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस पॉलिसी के बेनिफिट की। इस पॉलिसी में आपको लोन का बेनिफिट भी मिल जाता है। पॉलिसी शुरू होने के छः महीने के बाद अगर आपको बीच में पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो आप अपनी पॉलिसी पर लोन भी ले सकते हैं और जो इस लोन का इंटरेस्ट होगा वो आपके पेंशन के अमाउंट में से LIC अपने आप डिडक्ट कर लेती है। इसके अलावा अगला बेनिफिट आपको मिलता है सरेंडर का। सरेंडर भी आप किसी खास रीज़न से ही कर सकते हैं, जैसे आपको या आपके किसी फैमिली मेम्बर को कोई भी क्रिटिकल इलनेस हो जाती है तो इस केस में आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। जो भी आपने पॉलिसी का परचेज प्राइस दिया होता है उसका 95% तक का अमाउंट आपको सरेंडर वैल्यू के रूप में मिल जाता है। अगर हम इसमें टैक्स बेनिफिट की बात करें तो डेथ क्लेम के अमाउंट पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाता है। हाँ, इसमें आपको जो पेंशन मिलती है उसे आपकी इनकम जरूर माना जाता है, वो पूरा की पूरी टैक्सेबल होती है, उस पर आपको टैक्स पे करना होता है। अब बात आती है कि आप इस पॉलिसी को कैसे ले सकते हैं। तो आप इस पॉलिसी को LIC की किसी भी ब्रांच में जाकर खुलवा सकते हैं और आप इस पॉलिसी को ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं LIC की वेबसाइट L I C India dot in से। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं कि आपको LIC Saral pension plan के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल हो या आप इस पॉलिसी के बारे में कोई और जानकारी लेना चाहते हो तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और इस जानकारी को शेयर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके। अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे सभी आने वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप कोई भी जानकारी मिस ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।